कने अलोगर नया न extensions कोश फच्रागत है मैं आप को सबस्क्राइब है और लाइक किजिसे कई सफ्क्राइब किई जी तरे थैंस अव fault the कंई स़क्राइब अब नहीं क्दिक नहीं कुछ साल के बाद आपको realities सब्सक्राइब करने करें पेशा जैसा अव freelance TV को साल में आप सभी को पेशा जाना पड़ रहा है ठीक मैइ आप चाहि देखे या नहीं हमें आप कुछ साल के बाद अपको पेशा जाना पड़ेगा कूध है इसके लिए अब आप मरा कर अब कि अभी बिल्कुल प्री है कोई पेशा नहीं लगेगा ठीए फ्रेंस आज हमें डिसकुर्शन करेंगे कोश्वेट कि जिन क्रीम के बारे में यह क्रीम है क्या काम आता है अगर कोई भी आप कट कया है वह सुख नहीं रहा है वह देखिए अगर सर्दी के टाइम में आपके अगर स्कीन का स्कीन जो ट्राइव कभी कभी हो जाता है उसके बात सर्दी के टाइम में आप मेंसेज कर सकते हैं कोई कोई एक लटकी को एक अलगी लटका को या मी और आम्मा को आप देख सकते हैं अंगुली में पाओं में जो चुचुड़ापन आ जाता है ठीक है सवर्ण उसकत हैं कि भाव जासा बन जाता है उससे पर्स भी कभी निकलता है और आ मिकलता है motivating कोई वी दवा उसके लिए नहीं है मेंसुस कर सकते हैं कुछम है सर्धी की टाइम में ज्यादा होता है अगर आप के मेंदेट प्राय है ज्यादा ट्राय होगे तो यह सही मेशुस होता है जिसे कि अभी तादा तो गाव है यह सही लगता है लेकिन वो पुराना गाव है पांच से दौस साल या बिस साल पुराना गाव है मैरे कि दोजर प्राय के घाव है अभी भी मेरे शड़ी के टाइम में कि दोजर मैं कि तूठ हजूंट यहर का एक घाव मेरा था यह रोड़ पर मैंने कुछ काम कर रहा था वो चल गया था मेरे बच्चा था में तो इतना याद नहीं मैं कि छिल गया था ठीक है वह मुझे सुखने के लिए वह करीब 2009 लग गया ठीक है मैंने बहुत सारा क्रीम मड़े से भी ट्राय किया लेकिन कुछ नहीं हुआ ठीक हां सब्दी के टाइम में वह फिर से ओ जो घाव वह पुराना घाव है वह निकल लाता है ठीक है जैसे दादा पस्की लिए रिटाव सक्ता है यूंट प्लोड भी निकलता है ठीक है मैंने भी इसको एक्सी किया कुछ भी नहीं और जो भी रॉक्टर और बोलाबोला ऑचिसे करो एक्से करो लेकिन कुछ भी लेटल तर नहीं मेरा उसके बाद वह रक्टर्टर ने मुझे कुछ बेटा म मैंने उनको भी ले लिया परीब दश बराजर मैंने परसेश कल कुछ कहूं ठीके उसी एक छोटा सा घाव के लिए एक इंसे जड़ इंच का घाव हुए मेरा लेकिन इसके बाद यह जो कॉस्वेट जीएम की में यह प्यूर्ली केमिकल से ब्लैक कलर का स्ट्री पर लगा हुआ है इसका मतलब यह प्यूर्ली ब्लैक कलर का है और कोई भी कि एक कहाओ यह जो छिल गया है वो भर नहीं रहा है कि मेडिसिन चे यह बिटेमिसिक ठीक नहीं हो रहा है वो केमिकल से ठीक होगा क्यूं मुझे भी पता ने फ्रेंज अगर पता होता मैं ज़रूर बताता यहां पर देखिए कसुभेट जी एम क्रीम मुझे जो गहाँ है वह इचिंग बहुत जादा इचिंग होता है आपको बता नहीं सकता जैसे कि खाज खुजिल बताना अग्जीमा टाइप का उसी टाइप कह कर दाणने के लिए जो भी चाहिए महाँ चाहिए जैसा ही उसको उनको घर चाहिए और जाए ऐसा ही घर वहाँ पर हो जाता है सर्दी के टाइम में टीक है कि उसको हम छोड़ाने के लिए तोस्वोड कॉस्भेट जी एम क्रीम इस्तेमाल करते हैं देखी कोबिस्टल प्रोपेनेट और जेन्टामेन एंड मिकुनाचल नाइट्रेट क्रीम 20 एमजी का है मिल जाता है जी इसको अगर 10 रुपय में मैंने लिया था लेकिन अभी मैंने यह है यह और केट का है है कि अगर अगर आप कोई भी अधुसरा कमपानियाफ ले लेंगे तो और दोस्टरपा में आपको भी मिल जाएगा इसको अपने लगाया और तुरंत दू दिन के बाद वो घाओ भर गया और फिर मैंने उसको लगातर यूज करने के बाद 5-6 दिन लगातर यूज करने के बाद वो गाओ जो था बनने लगता लगने लगा ओएक रपातर के बाद ड्यूंद कॉंपलीटलु ठीक हगया एक सॉलरी के इक के लिए यूज कि वगया ने अंटीव सहल कर गया घिंत लो दो सट कैबाद इन वह बोल लगाओ फिर दो सब्सक्राइब करेगा के थेए नहीं करेगा जितना आप सोच रहे हैं अगर आपको 100 पर्षंट को जो घाओ है वो ठीक नहीं हो रहा है आप इसको यूज किजिए आप 80 पर्षंट वो भर जाएगा 20 पर्षंट वो ठीक स्थरी से वो भर नहीं पाएगा उसके लिए आप दो साल के बाद उस वही क्रीम को आपको नुए परसेश कर लीजिए और उसको यूज किजिए वो घाओ करीब आप 5 साल अगर यूज करेंगे तो उसके बाद आपको जो घाओ है घाओ है वो कंप्लिटली ठीक होने लगेगा मैं इसको करीब 4 साल से यूज कर रहा हूं ठीक है ने जो खाओ यह वो 90 परसंट ठीक हो गया अभी तक ठीक है 90 परसंट नहीं बोलूंगा 95 परसंट ठीक है अभी वह 5 परसंट है लेकिन वह पुराना वाला जैसे की हर साल आ जाता था सर्दी के टाइम में अगर सर्दी शुरू होना स्टार्ट हो जया तो ओ घाओ फिर से वह ताजा होने शुरू हो जाएगा जितना सर्दी बढ़ेगा इतना वह भी घाओ बढ़ेगा जैसे वह ताजा ताजा फेल रहा है ठीक है मैंने और कोई एक मुझे डक्टर ने गोला कि जो बो ने उसके साथ टॉच हो गया इसलिए वह घाओ भान नहीं रहा है मैंने एक्सरी भी किया डिजिटल एक्सरी किया और मानौली एक्सरी किया चेसर लुप्या देकर ठीक है लेकिन कुछ भी नहीं हुआ अगर इसको आप यूज करेंगे तो आपको जो पुरा नागा हो है सर्दी के टाइम में आता है वो ठीक हो जाएगा है इस क्रीम को लेने से पहले पहले पूछ लीजिए आपका जो सिम्टम से पहले जान लीजिए उसके बाद ले लिजिए मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि यह प्रेस्क्राइब है यहां पर लिखाओ को यह वार्निंग टूभी शोल्ड वाइज रिट्टेल और प्रेस्क्रिप्शन और सब्सक्राइब कहा रहा है या नहीं ले सकते हैं ये तो मेरा जो घाव है वह ठीक हो गया कि आप लेना चाहते तो ले लिजिए पर नहीं लेना चाहते तो मत लीजिए तो इस चनल पर आपको प्रिमी मिलेगा और जो भी बात मेरे साथ घटना गवाट चुका है उसी के रिगाडिन उसी से बात करेंगे हम कोई भी जो प्रेड रिप्यू है इसा नहीं होगा कोई भी चैनल आप कोई भी देश सकते हैं वह प्रेड रिप्यू कभी कभी हो जाता है लेकिन हम मेरे चैनल पर आपको कोई भी प्रेड रिव्यू नहीं मिलेगा ठीके ब्रेंज प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर जीए और लाइक कीजिए और गंटी के आउट जरू दबाले जिए कि विल्कुल ठीके कोच मैंने कुछ साल के बाद आपको यह पेस आजना प मैंने पेड़ टेखने किली टेके प्रेंज टेकर और बाइबाइ